चाहे आप उनसे प्यार करें या नफरत करें कपड़े तो आपके रोज मर्रा के जिन्दगी का हिस्सा है लेकिन हमारे पास कुछ मजीदार हैक्स है ताकि आपका उनसे डील करना थोड़ा आसान हो जाए हाँ, मुझे पता है हे, मुझे जाना होगा अपनी ग्राणी को कुछ प्यार दो इनके किसस अतनी खीले क्यों होती है मेरे पास मेरे लिली के लिए कुछ तौफे है टाडा शुक्रिया ये कितने बुराने है और ओ क्या ये सुन्दर नहीं है शुक्रिया ग्राणमा लेकिन मैंने सबसे अच्छी चीज आखरी में रखी है त्यारा है ना अब इसे ट्राइ करो मैं देखना चाहती हूँ कि तुम्ही फिट आता है जाओ जाओ मैं इंतजार कर रही हूँ अच्छी बच्ची ये तुम्हें बिल्खुल फिट है लिली जड़ा थोड़ा घूम कर दिखाओ ये मेरा स्टाइल नहीं है मैं मॉम की तरह लग रही हूँ आपको नहीं लगता? मेरे ब्रेसलेट्स ये स्कर्ट को मजीदार बना देंगे स्कर्ट के नीचे ब्रेसलेट डाले और इसके आज़ पास रबर बैंड बांध है दू तीन बार और करें और ये करते ही आपको एक सुन्दर सी नई स्कर्ट मिल जाएगी क्या आप मेरी एक तस्मीर लेंगे इंस्टिग्राम के लिए? इस पर बॉटन्स कहां है? क्या मैं इसे सही पकड रही हूँ? बस ऐसे ही रहो क्या ये डेविट है? कैसी हो लड़क्यो? ये बहतर है वाह! कैसी हो लिली? बेला लगता है आपको छोनी वाला है दोनों में से जो बहतर हूँ वो जीते मैं ये जीतने वाली हूँ वाह! ये तो कॉफी वेट है मैं अपने ही स्क्रॉंग हूँ तुम ठीक हो लिली? और मैं गई बेला ये राउंट जीत गई गई! और बेला दुबारा से बहुत अच्छा कर रही है लिली को और स्पनेच खाने के जरूरत है और बेला भी भी जीत रही है जो भी है इतना चेड़ों मत लिली मैं अब ये और भी कर सकती हूँ ये कैसे हो सकता है? मैं ये सब नहीं कर सकती बहुत हो गया दोस्तों तुम जीत गई बेला लेकिन इसके बदले कुछ और भी जाता है ये तो काफी शर्मनाक है बहुत गंदा है कोई बात नहीं बेला पसीना आना बहुत नाच्रल चीज है मेरी पासिक आइडिया है चलू एक रेगलर टीशेट ले कैट्सी ले और इस तरह काटे अब दूसरे डिरेक्शन में जाए और ये इस तरह दिखना चाहिए हलो मसल टे अब ये ले इसे थोड़ा सा नौट में बांधिये और अब एक बो प्यारा है ना अब मेरी तुचा सांस ले पा रही है और ये स्टाइलिश भी है और सारा गंदा पसीना चला गया कश मैं भी ये कह पाता बांद मुट है किसे को उसके खुट के मसर्टी चाहिए वाह ये बुक तो एक हजाना है हेई मैं उसे बात करने वाली थी लगता है बेला को सच में बुक्स चाहिए ये वाली सही रहेंगी ध्यांसी ये थोड़ी भारी है ये अगली हफते तक की है बहुत बहुत शक्रिया सच में मुझे पता ही था मैं पढ़ने के लिए पैदा नहीं हुई ये एक लाइबरेरी है तुम्हें याद है मुझे बुरा लग रहा है हेई सब ठीक हो जाएगा मुझे अकेला छोड़ दो मुझे तुम्हारी तया नहीं चाहिए रुको मुझे पता है क्या करना है सबसे पहले ये लेसिस खोले और पैंट्स क्या तुम मजा करे हो ओ नहीं अंकल्स को क्रोस करें और फिर इसे शूलेस से बान दें बिल्कुल टाइट और बढ़िया अब लातो को इस तरह फोल्ड करें और एक्स्ट्रा लेसिस को बेल्ट लूप्स में डाल दें और अब इसे इसमें से निकाल ली अब जीन्स को पलटाएं और लेसिस को आगे वाली लूप्स से निकाल ली बुक को इसके अंदर डाली इस तरह अब इसे कस करबान दे देखा, अब तुमारे पास एक मेक शिफ्ट बाकपाक है और इसके आम होल्ज पे है हेई, ये सच में काम करता है ये बहुत ही अच्छा है शुक्रिया, बढ़ा को लड़की चलो मिलते है ये लप्स्टिक अच्छी है हाँ, आज सेल है मैं अरही हूँ हाँ, मैंने जितना सोचा थे ये उससे भी अच्छा है और सब कुछ डिस्काउंट पे है वाँ, ये तो काफे ज़्यादा तेज़ था समझ गया, समझ गया ये तो बहुत बुरा है यहाँ एक चीज़ बची है, मिस ये बहुत प्यारा है शायद ठीक है, मैं ट्राइ कर लूँगे खेर, देखते हैं, फिट भी होता है या नहीं दिजाइन तो अच्छा है क्या? ये तो काफे ज़्यादा बड़ा है और मैं तो इसमें जूल रही हूँ मुझे कुछ भी एंफोर्स्मेंट्स चाहिएंगी यहाँ कुछ बेल्ट्स है वो क्लिप मैं बस इसे एक सेकिंड के लिलूँगी और मुझे यही चाहिए था इसे थोड़ा खोले कप्डे को थोड़ा इकठा करे और बिन से इसे सुरक्षत कर ले और अब यह बहुत सही फिट हो जाता है मैं इसे यही से पहन कर जाऊंगी बस मुझे कुछ बढ़िया से पम्स जाएए क्या मैं कोई फार्शन जीनियस हूँ या क्या इतने अच्छी सेल के लिए शुक्रिया चेंज रख लेना हेई मैंने एक क्लिप लगाया हुआ था बहुत अजीब बात है यह पार्टी बहुत मज़ेदार होने वाली है अह मिस जरा इस मज़े हूँ एक गंद के बारे में कुछ कहना है इसके बारे में चंदा मत करो मैं अब भी सोच रहे हूँ कि मैं क्या पहनू क्या यह कलर अच्छा है यह काफे ज़्यादा पिंक है पर यह काम करेगा यहाँ भी बिगन मचा हुआ है तुम्हारे पास कुछ ज़्यादा ही कप्टे है मैं भी आती हूँ जो भी है क्या तुम ने आट सुपा है हमी क्या आउटफिट देखी थी अगर तुम से फाय नहीं करोगी तो मैं करूँगी हेई मॉम रुप जाओ मैं यह और नहीं जेल सकती ओ-ओ मैं तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ तुम्हारे से यही होना चाहिए था ओ यार मॉम सब कुछ खराब कर देती है लेकिन मैं इसके साथ कुछ बड़िया बना सकती हूँ अगर आपके पास ब्लीच है तो उसे बस एक पैंट लग के उपर लगा दे अच्छे से लगाए घबराई नहीं और अब हम इंतुजार करेंगे देखो अब ये जीन्स कितनी अलग है मैं वापस आ गई लगता है इन पर ब्लीच ने अच्छा काम किया मेरी बेटी तो बहुत क्राफ्टी है क्या ये क्लोधिंग हास लाजवाब नहीं थे आप पहले कौनचा ट्राइ करेंगे पर इन हाक्स को सिर्फ अपने तक ना रखें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी फाशन विजस बन सकें क्या आपने अभी तक ये देखी है हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें